तेईस अरब रुपए की subsidy 40 किलो के आटे के बैग के ऊपर तकरीबन 1100 रुपए, मगर इसके बावजूद वायलेंस नहीं रुका। तकरीबन तीन लोग शहीद हो गए हैं कश्मीर में, Muzaffarabad से लेकर और इलाकों के अंदर। और ये कैसे हल होंगे? तेईस अरब रुपए की subsidy तो इनको हल नहीं करता। प्राइम मिनिस्टर, उनके पास सिफर पावर है इस वक्त। एक मुश्किल मरहला है डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए। KPK के अंदर बहुत सिवियर इश्यूज हैं इस वक्त। चीफ मिनिस्टर, वज़ीर आला Ali Amin Gandapur जो DI Khan से हैं, जो आपके गवर्नर हैं कुंदी साहब, डर है कि कहीं गवर्नर रूल ना इम्पोज कर दिया जाए। आग लगी बस्ती में और अरबों रुपए की subsidy भी इस आग को बुझा ना सकी। Let Ali Show You के एक और एपिसोड में आप सबको खुश आमदीद। Do like, subscribe and share this content. Independent journalism को आप सपोर्ट करें और जितना आप सपोर्ट कर सकते हैं ऑफ कोर्स उतनी ही हम आप तक ये ख़बरें पहुंचा सकते हैं। तेईस अरब रुपए की subsidy 40 किलो के आटे के बैग के ऊपर तकरीबन 1100 रुपये subsidy. इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर मैसिव सब्सिडीज़, यानी चंद रुपयों के ऊपर एक किलो वाट के ऊपर उन्होंने उन्होंने ये ऑफ़र किया, मगर इसके बावजूद वायलेंस नहीं रुका और इस वायलेंस के अंदर तकरीबन तीन लोग शहीद हो गए हैं, इंजरीज़ बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ही एक गहमा गहमी सी फैली हुई है कश्मीर में, Muzaffarabad से लेकर और इलाकों के अंदर जो ख़बरें आ रही हैं, पुलिस के ऊपर हमले हो रहे हैं। It's a terrible situation, unbelievable. आप कह लें कि ये कहते थे कि एक जगुलर when जो डिस्क्राइब की जाती थी पाकिस्तान की, कश्मीर वैली तो उस तरफ है, मगर यहाँ पे हमारी तरफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर जो है, और अब यहाँ पे ये अगर सीन्स नज़र आ रहे हैं तो it's it's terrible. मगर इसकी थोड़ी एक हिस्ट्री भी भी मौजूद है। 9 मई से तकरीबन चंद हफ्ते पहले एक तब्दीली आई थी कश्मीर, आज़ाद कश्मीर की लेजिस्लेचर के अंदर, जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर को एक, वहाँ पे भी एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आप कह लें एक हुआ था एक साल बाद ही, कि जो PTI के हिमायती वज़ीर आज़म थे आज़ाद जम्मू कश्मीर के, उनको हटा के आ, यानी तनवीर इलियास साहब को डिसक्वालीफाई किया गया और वो थे AJK के पीएम उस वक़्त। ये बात है अप्रैल 2023 की और एक फुल कोर्ट बेंच आज़ाद जम्मू और कश्मीर की हाई कोर्ट की उन्होंने डिसक्वालीफाई किया था सरदार तनवीर इलियास साहब को और वो उस वक़्त बिल्कुल रुक गए थे प्राइम मिनिस्टर बनना, मगर उन्होंने ब्लेम किया था टबैको माफिया को उन्होंने ब्लेम किया था और उन्होंने एक पंद्रह मिलियन डॉलर सऊदी फंडेड एक एजुकेशन सेक्टर प्रोजेक्ट AJK के अंदर उसको रेफ़र ज़रूर किया था इलियास साहब ने कि ये प्रोजेक्ट लिम्बो के अंदर चला गया बिकॉज़ जो कोर्ट ने उसके ऊपर एक स्टे ऑर्डर डाल दिया था आ, उस दौर के अंदर, एक साल पहले की बात है। तो इसकी एक कॉन्टेक्स्ट है, एक जेनेसिस है, कहाँ से ये चीज़ शुरू हुई, कहाँ पे ये चीज़ जाके रुकी और कहाँ पे ये चीज़ फ़िलहाल खड़ी हुई है। बहुत ही अहम निशानियाँ सवाल इस पे अब खड़े हो गए हैं इस पूरी सिचुएशन के अंदर और ये कैसे हल होंगे? तेईस अरब रुपए की subsidy तो इनको हल नहीं करता नज़र आ रही। प्राइम मिनिस्टर, हम Shehbaz Sharif की बात करते हैं तो वो बिल्कुल पावरलेस हैं, उनके पास सिफर पावर है इस वक्त और वो उनको ख़ुद नहीं समझ आ रहा कि वो क्या कर रहे हैं। एक रबर स्टैंप है वो। असली पावर कहाँ है? हम सब जानते हैं असली पावर कहाँ है। हम सब जानते हैं कि असली पावर है जनरल Asim Munir के पास और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इवेंचुअली उनकी ही है, क्योंकि एक तरफ कश्मीर जल रहा है और उनके जो नुमाइंदे हैं जीएचक्यू के सिविलियन नुमाइंदे, टेक्नोक्रेट, अल्टीमेट टेक्नोक्रेट जो हैं, जो बहुत डिफरेंट टोपियाँ पहनते हैं, पीसीबी चेयरमैन भी हैं, इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं और you know इस इस वक्त वो ट्रैवल कर रहे हैं टीम को, पाकिस्तान क्रिकेट टीम को सपोर्ट करने के लिए और यहाँ पे इस मुल्क में आ, ये सब कुछ हो रहा है। तो बहुत एक मुश्किल मरहला है डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए। प्रायोरिटीज़ बिल्कुल स्क्यूड हैं स्टेट की, एसआईएफसी के अंदर घुसे हुए हैं एक तरफ लेके एक तरफ लोगों को जेलों में रखा हुआ है, मिलिट्री ट्रायल्स हो रही हैं, एक तरफ एक फायर वॉल क्रिएट करने की बात कर की जा रही है सोशल मीडिया के अराउंड, वॉइसेस को सप्रेस किया जा रहा है। तो एक बहुत ही पैनिक, केओस, एनार्की नज़र आ रही है हमें कि बज़ाहिर तौर पे तो शेल तो दिखा रहा है कि मैं बहुत इन कंट्रोल हूँ, मगर अंदर से Nothing is in control. और अब वो चीज़ें बाहर उभर के um, आ रही हैं सामने। So yes, it's a very very critical situation. क्या स्टेप्स लिए जाएंगे, कौन वो स्टेप्स लेगा इस इशू को एड्रेस करने के लिए? um, और ना सिर्फ ये इशू है, हर तरफ ऐसे इश्यूज uh, उभरते हुए नज़र आ रहे हैं uh, सामने। बलूचिस्तान के अंदर, केपी के अंदर, मैं रिपीट करता जा रहा हूँ, केपी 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 के अंदर बहुत सिवियर इश्यूज हैं इस वक्त। एक टसल चल रही है बिटवीन द चीफ मिनिस्टर, वज़ीर आला Ali Amin Gandapur जो डी I Khan से हैं, और जो आपके गवर्नर हैं uh, कुंदी साहब, उनके उनके दरमियान, वो भी डी I Khan से हैं, तो इन दोनों के दरमियान एक वो चल रही है, गवर्नर रूल के आ, के वो हो रहे हैं, <laughs> you know there is like the fears, डर है कि कहीं गवर्नर रूल ना इम्पोज कर दिया जाए। तो ऐसे वक्त में <laughs> हमारे सामने हमें क्या नज़र आ रहा है, आ, किस तरफ ये चीज़ें जा रही हैं economically? I keep on saying all of these things are, are connected. आपका impression, एक, एक जो इकोनॉमी है आपकी वो चलती है, एक तो ऑब्वियसली कंज्यूमरिज्म के ऊपर चल रही है चीज़, सही है। आपकी 250 मिलियन लोग पाकिस्तान के अंदर आपकी पॉपुलेशन है, तो इसकी इकोनॉमिक नीड्स भी होंगी। एक हल्की सी भी एक्टिविटी हो, sixth largest country in the in the world एक तरीके से, तो um, कुछ ना कुछ इकोनॉमिक आउटपुट होती है उसकी। उसके बावजूद चीज़ें बहुत आ, मुश्किल होती जा रही हैं। आपका क्या ख्याल है, बताएं हमें कमेंट सेक्शन के अंदर।